Hello friends, welcome to exam help. आज की इस वीडियो में आप सभी को इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं कि आप किस प्रकार से हिमाचल प्रदेश पुलिस डिपार्टमेंट में कांस्टेबल की वेरियस वैकेंसीज पर ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो अपने mobile phone से। फुल इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो के लास्ट तक बने रहें। सबसे पहले आपको अपने mobile phone पर क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और उसके बाद आपको डेस्कटॉप मोड को ऑन करना है। इसको ऑन करने के लिए आपको यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर डेस्कटॉप साइट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है एचपी पुलिस डिपार्टमेंट और इसके बाद कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको क्लिक करना है यहाँ पर एचपी पुलिस पर। इस पर क्लिक करने के बाद इनका पोर्टल यहाँ पर ओपन हो जाएगा, जहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो कांस्टेबल की वेरियस Vacancy पर। यदि आपने पहले भी इन Vacancy पर अप्लाई किया है और आपके पास ऑलरेडी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और पासवर्ड है तो आप उसको डालकर यहाँ से डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हो, या फिर आप पहली बार इन Vacancy पर अप्लाई करने वाले हो तो सबसे पहले आपको अपनी रजिस्ट्रेशन करनी होगी। इसके लिए आपको यहाँ पर न्यू यूज़र पर क्लिक करना है और उसके बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन के लिए सबसे पहले आपको अपने हिमाचली बोनाफाइड सर्टिफिकेट का नंबर सबसे पहले डालना है और ये नंबर आपको मिल जाएगा अपने बोनाफाइड हिमाचली सर्टिफिकेट के राइट साइड पर। नेक्स्ट आपको अब अपना नेम फिलअप करना है। नेम के बाद अपना मोबाइल नंबर डालना है। इसके अलावा आप यहाँ पर अपना ईमेल आईडी भी डाल सकते हो। उसके बाद आपको रजिस्टर पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो आपने यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाला है उस मोबाइल नंबर पर आपको ओटीपी सेंड की जाएगी। ओटीपी को डालने के बाद आपकी इस मोबाइल नंबर पर आपको पासवर्ड सेंड किया जाएगा। अब आपको यहाँ पर ये मोबाइल नंबर सबसे पहले एंटर करना है और उसके बाद यहाँ पर जो पासवर्ड आपके इस मोबाइल नंबर पर सेंड किया गया है उसको यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक करके लॉगिन करना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद ओके बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपका नाम यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा। आपका हिमाचली बोनाफाइड सर्टिफिकेट का नंबर भी यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ जाएगा। नेक्स्ट अब आपको यहाँ पर अपना फादर नेम एंटर करना है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है, आइडेंटिफिकेशन मार्क डालना है, जेंडर सेलेक्ट करना है, अपना आधार कार्ड नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन फिलअप करनी है। सबसे पहले आपको टेन प्लस टू की क्वालिफिकेशन फिलअप करनी है। सबसे पहले आपको सिलेक्ट करना है कि आपने किस बोर्ड से अपनी टेन प्लस टू की है। नेक्स्ट स्टेटस सेलेक्ट करना है, क्या आपने टेन प्लस टू पास कर ली है या फिर आप अपीयरिंग में हो, यहाँ पर सिलेक्ट करना है।
नेक्स्ट आप यहाँ पर अपना सर्टिफिकेट नंबर और कब आपको अपना सर्टिफिकेट इशू हुआ है इसकी डेट डाल सकते हो यदि आपने टेन प्लस टू पास कर ली है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर टेंथ की एजुकेशन क्वालिफिकेशन की डिटेल भी फिलअप करनी है। सबसे पहले सेलेक्ट करना है कि आपने किस बोर्ड से टेंथ पास की है, कब आपका सर्टिफिकेट इशू हुआ है और नेक्स्ट आपको सर्टिफिकेट का नंबर यहाँ पर फिलअप करना है। यदि आपके पास कोई दूसरी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, जैसे आपने ग्रेजुएशन की है, तो आप ऐड क्वालिफिकेशन बटन पर क्लिक करके अपनी दूसरी एजुकेशन क्वालिफिकेशन को भी यहाँ पर ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट अब आपको यहाँ पर अपना क्रॉस्पोंडेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस फिलअप करना है। सबसे पहले स्टेट सेलेक्ट करना है, उसके बाद अपनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है। नेक्स्ट यहाँ पर अपना फुल एड्रेस फिलअप करना है। परमानेंट एड्रेस में सबसे पहले आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है, तहसील सेलेक्ट करनी है और नेक्स्ट आपको यहाँ पर अपना ब्लॉक सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर अपनी पंचायत या फिर वार्ड सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट नीचे अब आप यहाँ पर अपना फुल एड्रेस फिलअप कर सकते हो। नेक्स्ट अब आपको यहाँ पर क्लिक करना है कि आप किस पोस्ट पर अप्लाई करने वाले हो, जनरल ड्यूटी पर या फिर ड्राइवर की पोस्ट पर। नेक्स्ट आपको यहाँ पर अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। सबसे पहले कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, उसके बाद सब कैटेगरी। इसके बाद अब आपको यहाँ पर अपना फोटोग्राफ अपलोड करना होगा और यहाँ पर पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ का साइज 10 केबी से लेकर 200 केबी के बीच में होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर आपको अपने सिग्नेचर का फोटोग्राफ अपलोड करना होगा और इसका साइज 4 केबी से अधिक और 30 केबी से कम होना चाहिए। आप किस प्रकार से अपने फोटोग्राफ का साइज बढ़ा सकते हो या घटा सकते हो, इसके लिए आप ऐप यूज़ कर सकते हो जो कि अपीयर हो रही है आपकी स्क्रीन पर। आप इस ऐप को डायरेक्टली गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। नेक्स्ट आपको यहाँ पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर प्रोसीड बटन पर क्लिक करना होगा। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद आपको अपनी एप्लीकेशन फ़ी सबमिट करनी होगी। आप अपनी एप्लीकेशन फ़ी ऑनलाइन मोड से भी जमा कर सकते हो या फिर चलान के माध्यम से भी जमा कर सकते हो और इन सभी बैंक्स के थ्रू आप अपना चलान जनरेट कर सकते हो। सिंपली अपनी फ़ी को सबमिट करने के लिए आपको पे नाउ पर क्लिक करना है और यहाँ पर पे नाउ पर क्लिक करने के बाद आपको सिलेक्ट करना है कि क्या आपको अपनी एप्लीकेशन फ़ी ऑनलाइन माध्यम से सबमिट करनी है या फिर ऑफलाइन माध्यम से सबमिट करनी है। ऑफलाइन माध्यम से सबमिट करने के लिए आपको यहाँ से चलान जनरेट करना होगा और इस चलान की फ़ोटोकॉपी निकाल के और इस चलान को जो आप अपने बैंक में जमा करके अपनी एप्लीकेशन फ़ी को सबमिट कर सकते हो।
यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो कि क्या आपको अपनी पेमेंट क्रेडिट कार्ड से करनी है, डेबिट कार्ड से करनी है या फिर रूपी डेबिट कार्ड से करनी है या फिर ऑफलाइन मोड से करनी है। तो ऑफलाइन मोड से करने के लिए आपको यहाँ पर कैश पर सेलेक्ट करना होगा और यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद आपको अब यहाँ पर बैंक का नेम डालना है। आप यहाँ से कोई भी बैंक डाल सकते हो और यहाँ पर आपको पे नाउ पर क्लिक करना होगा और पे नाउ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर चलान जनरेट हो जाएगा और आप यहाँ पर क्लिक करके अपने चलान की कॉपी को डाउनलोड कर सकते हो और इस चलान की कॉपी को फोटोस्टेट करके अपने नियर बाई बैंक में जमा करके अपनी एप्लीकेशन फ़ी को सबमिट कर सकते हो। ये थी फुल इन्फॉर्मेशन कि आप किस प्रकार से हिमाचल प्रदेश में कांस्टेबल की वेरियस वैकेंसीज पर आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। इसी प्रकार की रेगुलर वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन जरूर से प्रेस कर लें ताकि जब भी कोई नया वीडियो इस चैनल पर अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आप सभी को तुरंत से मिल पाए। Thanks for watching.